नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की दस प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले एक नजर हेडलाइंस पर। नौकरी चाहिए तो आपके काम की है यह खबर। बिहार के नगर निकायों में नई नियुक्तियों का रास्ता साफ। बगैर लाइसेंस सरस्वती पूजा नहीं, अगले दिन ही करना होगा विसर्जन। एक नेटवर्क से जुड़ेंगे बिहार के सभी ब्लड बैंक, रक्त नहीं होने की शिकायतें दूर होंगी। तेरह से मिलेगा पहले फेज के दूसरे डोज का टीका, लाभुकों को जाएगा मैसेज। आज पूरे बिहार से राष्ट्रपति को आजादी पत्र भेजेंगे तेज प्रताप, लालू की रिहाई के लिए चला रहे हैं कैंपेन। सड़क पर छात्रों का हंगामा, दो गिरफ्तार, पुलिस ने रोका तो उग्र हुए छात्र, अफसर बोले एफ I R होगी और जाएंगे जेल। बिहार में अब आम लोगों को भी लगेगा कोरोना टीका, वैक्सीन लेने के लिए कराएं रजिस्ट्रेशन। आम बजट के बाद लगातार बढ़ रहा है पेट्रोल डीजल का दाम, नब्बे रुपए के पार पहुंचा पेट्रोल। लॉकडाउन से महंगा हुआ बिहार में सफर, तीस प्रतिशत तक हुई किराए में वृद्धि, मनमानी से यात्री परेशान। बिहार में एक मार्च से लॉन्च होगा एम पासपोर्ट ऐप, वेरिफिकेशन के लिए पुलिस नहीं आएगी आपके घर। अब खबरें विस्तार से। राज्य के नगर निकायों में नई नियुक्तियों का रास्ता साफ हो गया है। नगर विकास एवं आवास विभाग राज्य के नगर निकायों में अब जरूरत के अनुसार नए पदों का सृजन कर सकेगा। यही नहीं, सृजित पदों पर अब नियुक्ति की प्रक्रिया भी अपने स्तर से पूरी कर सकेगा। राज्य कैबिनेट ने बिहार नगर पालिका सेवा संवर्ग नियमावली दो हज़ार इक्कीस की स्वीकृति देकर इस पर मुहर लगा दी है। नई नियमावली की स्वीकृति के बाद विभाग में बड़े स्तर पर बहाली की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। पाँच हज़ार से अधिक पदों के सृजन की उम्मीद है। सौ से अधिक नए निकायों के गठन के बाद बड़े स्तर पर नए पदों का सृजन होना है। इसके अलावा पहले से कनीय अभियंता, सिटी मैनेजर समेत कई पद रिक्त हैं। इन रिक्त पदों के कारण कई नगर निकायों में कामकाज भी प्रभावित हो रहा था। अभी तक नगर निकायों में बी पी एस सी एवं अन्य सेवा आयोग से नियुक्ति होती थी। अब नए पद सृजित कर नगरपालिका सेवा संवर्ग नियमावली के तहत नियुक्ति की जा सकेगी। आगामी सोलह फरवरी को बसंत पंचमी है। बसंत पंचमी के दिन सरस्वती पूजा का आयोजन किया जाता है, लेकिन इस बार कोविड नाइन्टीन के तहत मूर्ति के साथ सरस्वती पूजा का आयोजन करने के लिए लाइसेंस लेना जरूरी होगा। इतना ही नहीं, सत्रह फरवरी को दिन में ही मूर्ति का विसर्जन भी करना होगा। पटना जिला प्रशासन ने इसे लेकर गाइडलाइन जारी किया है। पटना के डी एम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और एस एस पी उपेंद्र शर्मा की तरफ से जारी इस आदेश में कहा गया है कि बगैर लाइसेंस के किसी को भी सरस्वती पूजा मूर्ति रखने के साथ अनुमति नहीं होगी। पटना नगर निगम द्वारा स्थानीय स्तर पर कृत्रिम तालाबों का निर्माण किया जाएगा। इन्हीं कृत्रिम तालाबों में मूर्ति का विसर्जन करना होगा। सभी एस डी ओ और एस डी पी ओ को सख्त निगरानी से पूजा समितियों के ऊपर नजर रखने के लिए भी कहा गया है। पटना जिला प्रशासन ने जो आदेश जारी किया है उसमें डीजे बजाने पर रोक लगाई गई है। अश्लील गाना बजाने पर पूरी तरह से रोक रहेगी। जुलूस के दौरान असामाजिक तत्वों पर पुलिस की विशेष निगरानी रहेगी। साथ ही साथ समाज में किसी तरह का कोई तनाव पैदा नहीं हो, इस पर भी पुलिस का फोकस रहेगा। अगर कोई भी किसी तरह का उपद्रव करता है तो उपद्रवियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया गया है। बिहार के सभी ब्लड बैंक एक नेटवर्क से जुड़ेंगे। उनमें रक्त की उपलब्धता की ऑनलाइन जानकारी मिलेगी। कोई भी व्यक्ति बिहार में रक्त अधिकोष में विभिन्न ग्रुप के खून की उपलब्धता की जानकारी प्राप्त कर सकेगा। राज्य स्वास्थ्य समिति ने राज्य के सभी सरकारी एवं निजी ब्लड बैंकों का ऑनलाइन करने को निर्णय लिया है। इस दिशा में पहल भी शुरू कर दी गई है। समिति के आधिकारिक सूत्रों के अनुसार राज्य के सभी ब्लड बैंक, चाहे निजी हो या सरकारी, सभी को ऑनलाइन रिपोर्ट देनी होगी। यह रिपोर्ट राज्य स्वास्थ्य समिति की वेबसाइट पर उपलब्ध डैशबोर्ड पर प्रदर्शित की जाएगी। इससे किस ब्लड बैंक में कितनी रक्त उपलब्ध है, इसमें कोई भी आसानी से देख व जान सकेगा। समिति के सूत्रों ने बताया कि राज्य के सभी सरकारी ब्लड बैंक पहले ऑनलाइन किए जाएंगे। साथ ही निजी ब्लड बैंकों से बातचीत कर उन्हें दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं ताकि वे अपने स्तर से सूचनाएं ऑनलाइन उपलब्ध कराएं। इसके बाद उन्हें भी नई व्यवस्था में शामिल किया जा सके। muzaffarpur जिले में तेरह फरवरी से पहले फेज के टीकाकरण का दूसरा डोज लाभार्थियों को मिलने लगेगा। स्वास्थ्य मुख्यालय से इसके लिए सिविल सर्जन को निर्देश दिया गया है। विभाग की ओर से फरवरी में स्वास्थ्यकर्मियों के दूसरे डोज का टीकाकरण पूरा करने का निर्देश दिया गया है। प्रभारी civil surgeon doctor Vinay Kumar ने बताया कि जिन स्वास्थ्यकर्मियों ने सोलह जनवरी को पहला टीका लिया था, उनके दूसरे डोज का टीका तेरह फरवरी को दिया जाएगा। इसी तरह से जिस दिन पहला डोज का टीका लिए हैं उसे दूसरे डोज का अट्ठाईस दिनों के अंतराल पर लेना है। दूसरे डोज का टीका लेने के लिए स्वास्थ्यकर्मियों को बुधवार से फोन कॉल करने का काम शुरू होगा। स्वास्थ्यकर्मियों को विभाग की ओर से दूसरे डोज का टीका लेने के लिए मैसेज भी किया जाएगा। पहले फेज में बीते मंगलवार तक सोलह हजार छह सौ सात स्वास्थ्यकर्मियों को पहले डोज का टीका दिया जा चुका है। ज्ञात हो कि पहले फेज के टीकाकरण के लिए इक्कीस हजार तीन सौ उनतीस स्वास्थ्यकर्मियों ने कोविड पोर्टल पर अपना डाटा अपलोड कराया था। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की रिहाई के लिए उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने आज़ादी पत्र कैंपेन शुरू किया था। इस कैंपेन के तहत लालू यादव की रिहाई के लिए देश के महामहिम राष्ट्रपति को एक आज़ादी पत्र लिखा गया था। तेज प्रताप यादव ने इस कैंपेन की शुरुआत करते हुए दो लाख पोस्टकार्ड छपाया था। अब उन्हीं दो लाख पोस्टकार्ड को महामहिम राष्ट्रपति को सौंपकर लालू यादव की रिहाई की मांग करेंगे। आज पूरे बिहार से जमा किए गए आज़ादी पत्रों को दिल्ली भेजा जाएगा। बताया जा रहा है कि आज शाम चार बजे पटना स्थित जी पी ओ से तेज प्रताप यादव पूरे बिहार भर से आए आज़ादी पत्र को राष्ट्रपति भवन के लिए पोस्ट करेंगे। इस कैंपेन में सभी विश्वविद्यालयों के छात्रों को भी लालू प्रसाद यादव की रिहाई के लिए चलाई गई मुहिम से जोड़ा गया है।
बिहार के बेरोजगार छात्रों ने सरकार के खिलाफ हल्ला बोला है। प्रतियोगी परीक्षाओं में धांधली का आरोप लगाते हुए उन्होंने गुरुवार को सड़क पर जमकर विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने बिहार दरोगा बहाली और बिहार पुलिस बहाली में हुई गड़बड़ी की सी बी आई जांच कराने की मांग की है। सी एम हाउस के लिए निकले प्रदर्शनकारियों को पुलिस ने गांधी मैदान के बिस्कोमान भवन के पास रोक दिया। मौके पर मौजूद अफसर ने कहा, यातायात को बाधित किया गया है, बिना अनुमति के प्रदर्शन किया जा रहा है। इसके नेतृत्वकर्ता के खिलाफ एफ I R होगी और जेल भेजा जाएगा। वहीं छात्रों ने चेतावनी दी है कि जब तक उनकी ग्यारह सूत्रीय मांगों को सरकार नहीं मानती है, उनका विरोध प्रदर्शन ऐसे ही चलता रहेगा। बिहार के स्वास्थ्यकर्मियों, फ्रंटलाइन कोरोना वॉरियर्स के बाद अब पचास से अधिक आयु वर्ग के लोगों के लिए टीकाकरण की तैयारियां शुरू कर दी गई है। मार्च के पहले सप्ताह से इनकी पंजीकरण कार्य शुरू हो जाएगा। पंजीकरण की तिथि की घोषणा बीस फरवरी के बाद होगी। राज्य में ये अभियान तकरीबन पाँच महीने चलेगा। राज्य में अब तक चार दशमलव तीस लाख लोगों का टीकाकरण किया गया है। इसमें तकरीबन उनचालीस हजार फ्रंटलाइन वॉरियर्स और तीन दशमलव नब्बे लाख स्वास्थ्यकर्मी हैं, जिन्हें टीका की पहली डोज दी गई है। राज्य स्वास्थ्य समिति ने से मिली जानकारी के अनुसार पचास से अधिक आयु वर्ग के लोगों की पहचान के लिए समिति ने चुनाव आयोग के मतदाता सूची को आधार बनाया है। आयोग की मतदाता सूची के मुताबिक राज्य में पचास से अधिक आयु वर्ग के लोगों की संख्या करीब दो दशमलव चार करोड़ है। आम बजट के बाद पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तीव्र उछाल देखने को मिल रहा है। पेट्रोल एक दशमलव छब्बीस रुपये जबकि डीजल एक दशमलव सत्ताईस रुपये प्रति लीटर महंगा हो गया है। गुरुवार को पेट्रोल की कीमत नब्बे दशमलव जीरो सात रुपये जबकि डीजल की कीमत भी बिरासी दशमलव अंठानवे रुपये प्रति लीटर पहुंच गई है। दस दिनों के अंदर पाँच दिन पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कोई वृद्धि नहीं हुई। महज पाँच दिन के अंदर ही पेट्रोल और डीजल की कीमतों में क्रमशः एक दशमलव छब्बीस रुपये और एक दशमलव सत्ताईस रुपये प्रति लीटर की वृद्धि हुई है। आम बजट के बाद किसी भी दिन पेट्रोल डीजल की कीमतों में कमी नहीं आई है। कोरोना महामारी के दौरान हुए लॉकडाउन के बाद से ही महंगाई ने आम जनता को परेशान कर दी है। लोगों के लिए सफर करना भी पहले से महंगा हो गया है। लॉकडाउन खुलने के बाद से ही निजी सवारियों का किराया बढ़ गया है। ग्रामीण क्षेत्रों में चलने वाली बसों का भी काफी बुरा हाल है। इन क्षेत्रों में यात्रा करने वाले लोगों को ड्राइवर और कंडक्टर के मनमानी का सामना करना पड़ रहा है। यह लोग आम यात्रियों से मनमाने ढंग से किराया वसूल रहे हैं, जिससे यात्रियों की परेशानी भी काफी बढ़ गई है। मनमाने किराए को लेकर जब यात्री इनका विरोध करते हैं तो मनमानी करने वाले ड्राइवर उन्हें बस में भी नहीं चढ़ाते। यात्रियों को परेशानी के बाद भी ऐसी बसों पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। इन किरायों में दस से तीस फीसदी तक बढ़ोतरी हुई है। इस तरह ऑटो, निजी वाहन, बस, रिक्शा, ई रिक्शा इन सब के चालकों ने पहले की तुलना में किराया भी बढ़ा दिया है। इस अतिरिक्त किराए का बोझ अब आम जनता को झेलना पड़ रहा है। कई महीनों तक यात्री वाहन बंद रहने के कारण उनके चालकों ने काफ़ी नुकसान हुआ था। वाहन भाड़े में बढ़ोतरी भी यह एक वजह है। पासपोर्ट वेरिफिकेशन के काम को सरल और पारदर्शी बनाने के लिए एक मार्च से पूरे राज्य में एम पासपोर्ट ऐप लॉन्च हो जाएगा। एम पासपोर्ट ऐप से पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए सभी जिलों के दरोगा, डी एस पी और एस एस पी को प्रशिक्षित किया जा चुका है। आठ फरवरी को प्रशिक्षण खत्म हुआ है। सभी थानों में एक एक टैबलेट दिया जा रहा है। क्षेत्रीय पासपोर्ट अधिकारी प्रवीण मोहन सहाय ने बताया कि राज्य के थानों में तेरह सौ पचास टैबलेट बांटने का काम चल रहा है। अभी फिलहाल पासपोर्ट वेरिफिकेशन में कम से कम इक्कीस दिन लगते हैं। एम पासपोर्ट ऐप की मदद से दस दिन से भी कम समय में वेरिफिकेशन का काम हो जाएगा। अभी पुलिस मुख्यालय से एस पी ऑफिस और फिर थाने तक जाने में कम से कम इक्कीस दिन लग जाते हैं। एम पासपोर्ट ऐप के माध्यम से पुलिस सिर्फ आवेदक के आपराधिक रिकॉर्ड की जांच करेगी, इसके आधार पर वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।